श्री राधे। नमस्कार दोस्तों, आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल में स्वागत है। मैं विजेंद्र आज आपके लिए एक और नई कथा लेके आया हूँ। आज की कथा भगवान शिव को समर्पित और शिवरात्रि स्पेशल है। मेरे भाई बहन, जो भी आप भक्ति मार्ग में हैं, सब एक हैं, तत्व एक है। शिव कहो, कृष्ण कहो, राम कहो, क्यों किसी से बैर करो? किसी की भी कथा सुनो, याद अपने प्रीतम की आनी चाहिए। आज की जो मैं कथा लाया हूं बड़ी दिव्य है और ये कथा मुरारी बापू ने मानस गणिका में गाई। ये कथा है भगवान शिव के महान भक्त महानंदा की, जो एक गणिका है, एक वैश्या है। तो कथा शुरू करते हैं। बापू कहते हैं कि कश्मीर में सालों पहले एक गणिका हुई जिसका नाम था महानंदा। बड़ी सुंदर थी, खूबसूरत थी। उसकी एक नज़र पाने के लिए बड़े बड़े रईस ललायित रहते थे, लेकिन शिव की अनन्य भक्त थी। वो अपने मंदिर में शिवलिंग रखती थी, अपने पूजा गृह में शिव की पूजा करती थी और ब्राह्मणों को निमंत्रित करती थी कि मेरे घर में आओ और शिव का रुद्राभिषेक आप करोगे। तो कश्मीरी ब्राह्मण ने कहा कि शिव है तो हम आएंगे, शिव के पास आने में हमें कोई डर नहीं है। तो प्रति सोमवार महानंदा के घर रुद्राभिषेक होता है और रुद्राभिषेक होने के बाद शिव के सामने नाचती और कहती कि सांस सुर हैं सारंगी के, दिल तबले की थाप, पाप पुण्य पाजेब है मेरे, नाचू निरखो आप प्यारे, नाचू निरखो आप। कि ये सारंगी के जो सुर है वो मेरी सास हैं। कीर्तन शुरू करती है, गाती है कि शाम ढले मेला लगता है, रोशन होती महफिल, राह तकूं मैं वो ना आए, सांसें होती बोझिल। आज हुआ मन मस्त मगन, सुन के प्रभु की पद चाप, ठाकुर नाचू निरखो आप। कि द्वार पे तो कई आते हैं, तथाकथित रस वाले आते हैं, लेकिन कभी रसराज नहीं आया। मैं तो उसकी राह तकती हूँ। हरि आयो। कहती है, मैं गणिका तुम ठाकुर मेरे, नाचूं तोरे आगे। मैं गणिका हे महादेव, मैं गणिका तुम ठाकुर मेरे, नाचूं तोरे आगे। जीवन सफल हो कंठ लगाओ, परवस प्राण है जागे।
तू निरखे मैं नाचत जाऊं, ना कोई तिलक छाप, ठाकुर नाचो निरखो आप। अंत में कहती है, तन के घाट पे प्यासे आते, मन का घाट है सूना, अपनी प्यास को गाते हैं मेरी करते अनसुना, अपनी प्यास को गाते हैं मेरी करते अनसुना। पाऊं परम विश्राम जपूं मैं राम नाम का जाप, ठाकुर नाचू निरखो आप। ये बापू को कविता दी थी जो तुषार स्कूल ने लिखी थी। बापू ने बड़ी प्यारी गाई है। आप मानस गणिका यूट्यूब पे है, तीसरे दिन की कथा में है, आप सुन सकते हैं मुरारी बापू से। तो इस तरह से एक कविता महानंदा ने महादेव के सामने गाई, नृत्य करती है, पूजा पूरी हुई। इस महानंदा के अनेक नौकर चाकर थे, ये सब प्रकार से समृद्ध थी। तभी एक दासी आई, महानंदा जी आपकी प्रार्थना साधना में भंग न हो तो माफ करना, एक व्यापारी आया है, बड़ा धनी आदमी है, आपसे मिलना चाहता है। महानंदा कहती है, कहो शिव आराधना पूरी होगी उसके बाद ही जीव के पास जाऊंगी। उसने महादेव की अर्चना की, पूजा की, वंदना की, बाहर आई और इसने उस व्यापारी को देखा, बड़ा सुंदर था, आकर्षण हुआ। कई सुंदर युवकों को इस महानंदा ने देखा था, कई ग्राहकों को देखा था, लेकिन ये कुछ विशेष था। कहते हैं इसकी जो कुर्सी थी सोने से मड़ी हुई थी। अपनी कुर्सी दी कि विराजिए। उसने आसन ग्रहण किया। व्यापारी कुछ कहता तो उससे पहले उसके हाथ में एक सोने का कंगन था, रतन जड़ित हीरे जड़े हुए थे। महानंदा को इस कंगन पर आकर्षण हुआ। कहती है, ओह, पूरे जीवन में मैंने ऐसा सुंदर कंगन नहीं देखा। और महानंदा की, लेकिन ये अतिथि समझदार था। महानंदा का एक विशेष गुण था, इसके पास जो भी आता नियम से आता, नियमावली निभाता। कोई कहे हम दो दिन रहें, कोई कहे हम तीन दिन रहें, तो कहती थी अब मैं तीन दिन के लिए और किसी की नहीं रहूंगी, केवल तेरी ही चाकरी करूंगी। तू जो कहेगा सो मैं करूंगी, तू मार दे मर जाऊंगी, तू मेरा पति मैं तेरी पत्नी। अब महानंदा की नजर उस कंगन की ओर देखे जा रही है। उस व्यापारी ने कंगन निकाल कर दे दिए कि लो। कहती है कि आप कितने दिन रहना चाहते हो?
तो बोले, तीन दिन। वो कहती है, ठीक है, तीन दिन मैं पूर्णतः आपकी रहूंगी। वह व्यक्ति कहता है, महानंदा एक बात और है कि एक कंगन तुम्हें इतना आकर्षित कर गया तो मेरे पास एक शिवलिंग है, आत्मलिंग है, मैं भी शिव का उपासक हूं, वो स्वयंभू है, कंगन तो उनकी तुलना में कुछ भी नहीं, मैं नित्य उसकी पूजा करता हूं और तीन दिन तुम्हारे पास रहने वाला हूं, मैं विश्राम चाहता हूं, मैं आराम चाहता हूं, तो तुम इसकी सेवा करना। तो जैसे पतिव्रता नारी हो और पति पूजा न कर पाए तो पत्नी पूजा करती है, तो इसी तरह से उस व्यक्ति ने कहा, तीन दिन आप उसकी पूजा करिएगा, लेकिन मेरा एक व्रत है, ये भूल से भी खंडित ना हो जाए। अगर मेरे महादेव ये आत्मलिंग खंडित हो गया तो मैं उसी समय चिता बनाकर मेरी देह की आहुति दे दूंगा। महानंदा ने कहा, जो हुक्म। वो आदमी विश्राम में है, मौज में है। तीन दिन ये महानंदा उसकी पतिव्रता बनकर उसके सारे नियम निभा रही है। पहली रात और अचानक महानंदा के भवन में आग लग गई। एक मुर्गा रखती थी, एक बंदर था, और जब ये शिव के पास नाचती थी तो मुर्गा और बंदर भी नाचता था, और जब पूजा से उठती तो बंदर और मुर्गे के बाल पर भस्म लगाती थी। अब महानंदा ने देखा कि बंदर और मुर्गा है, इतनी भयंकर आग, तो बंदर और मुर्गे को पकड़कर आग से बाहर कर दिया। पूरा का पूरा महल जल गया, लेकिन बंदर, मुर्गा, महानंदा और तीन दिन के लिए जो व्यक्ति आया था वो बच गया, बाकी सब जल गया। अब वो आदमी कहता है, महानंदा शिव कहाँ है? सोचती है, अरे मुर्गे को मैंने बचा लिया, बंदर को बचा लिया, मैं बच गई, आप मुझे माफ करिएगा, मुझसे भूल हो गई। व्यक्ति कहता है, तुम अपना वादा याद करो, अब मैं नहीं जी सकता। साहब जलते भवन के पास चिता बनाई और उस चिता में वो व्यक्ति कूद पड़ा। लेकिन देखिए, महानंदा ने तीन दिन का पतिव्रत धारण किया था, पतिव्रता थी, तो जैसे ही वो जल रहा था उसी समय तुरंत श्रृंगार करके दो मिनट में ही सिंदूर भर लिया और चिता पर कूद पड़ी। जैसे ही चिता पर वो कूदी तो हाथ में त्रिशूल लेकर वो युवक युवक नहीं था, कैलाशवासी महादेव था। भगवान शिव प्रकट हो गए। पांच मुख, शंकर के दस हाथ, भस्म लगाए। क्या रूप है महादेव का।
हाथ पकड़ा महानंदा का, चिता से बाहर लाए। कहते हैं मैं महादेव हूं, तेरी शिव पूजा की कसौटी करने आया था, अब मैं प्रसन्न हूं। ये तो लीला थी महादेव की। और वहां लिखा है महादेव ने महानंदा का आलिंगन किया है। मांग क्या दूं? उस समय की बात, कश्मीर में एक गांव था नंदीग्राम, छोटा सा कस्बा। कहा मालिक आप मुझ पर प्रसन्न हैं, मुझे अपनाया, मुझे गले लगाया, तो मेरी एक ही मांग है, मेरे गांव में जितने जड़ चेतन जीव रहते हैं ना, उसको पहले कैलाश ले जाओ। उसके बाद महादेव खड़े हैं और महानंदा ने उनके सामने नृत्य किया है। बापू कहते हैं तुम्हारे साथ जीव रहे न रहे कोई बात नहीं, लेकिन तुम्हारे साथ शिव हैं, महादेव हैं। तो इस तरह से महानंदा की कथा पूरी हुई। और इस शिवरात्रि पे ये कथा मैं बांके बिहारी को, भगवान भोलेनाथ को समर्पित करता हूँ। ये शिवरात्रि आपके जीवन में मंगल ही मंगल करे, भगवान शिव सबका कल्याण करें। आप भी अच्छे से शिवरात्रि मनाना, व्रत ना रख सको कोई बात नहीं, पूजा अर्चना वंदन नहीं कर सको तो कोई बात नहीं, केवल शिव को याद कर लो एक बार, क्योंकि शिव द्वार हैं कृष्ण तक जाने का, राम तक पहुंचने का। शिव सदगुरु हैं, त्रिभुवन गुरु हैं, इसलिए भगवान शिव को प्रणाम जरूर करना। तो आज की कथा को यहीं विराम। आपको मेरा प्रणाम। जय सिया राम, जय जय श्री राधे।